हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं राजा मोरध्वज की कथा लेकर आई हूँ। जब महाभारत युद्ध समाप्त हुआ था, उसके बाद Arjun को वहम हो गया कि श्री कृष्ण कई सबसे बड़े भक्त वो ही हैं। Arjun सोचने लगे कि कन्हैया ने मेरा रथ चलाया, मेरे साथ रहे, इसलिए मैं भगवान का सबसे सर्वश्रेष्ठ भक्त हूँ। Arjun को क्या पता था कि केवल भगवान के धर्म की स्थापना का जरिया था। फिर भगवान ने उनका गर्व तोड़ने के लिए, उनकी परीक्षा का गवाह बनाने के लिए वे अपने साथ ले गए। श्री कृष्ण और Arjun ने जोगिया का वेश बनाया और वन से एक शेर पकड़ा और राजा के दरबार पर पहुंच जाते हैं। राजा मोरध्वज बहुत ही दानी और आवभगत करने वाले थे। अपने दर पर आए किसी को वे खाली हाथ और बिना भोजन के नहीं जाने देते थे। दो साधु और एक सिंह के साथ दर पर आए, ये जानकर राजा नंगे पांव दौड़कर द्वार पर आ गए और भगवान के तेज से नतमस्तक को आतिथ्य स्वीकार करने के लिए कहा। भगवान कृष्ण ने मोरध्वज से कहा कि हम मेजबानी तभी स्वीकार करेंगे जब राजा उनकी शर्त माने। राजा ने जोश में आकर कहा, जो भी कहेंगे मैं तैयार हूँ। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हम तो ब्राह्मण हैं, कुछ भी अप, कुछ भी खिला देना, पर यह सिंह नरभक्षी है। तुम अगर अपने इकलौते बेटे को अपना हाथों से मारकर इसे खिला सको तो ही हम तुम्हारा आतिथ्य स्वीकार करेंगे। भगवान की शर्त सुन मोरध्वज के होश उड़ गए। फिर भी राजा अपना आतिथ्य धर्म नहीं छोड़ना चाहते थे। उसने प्रभु से कहा, प्रभु मुझे मंजूर है, पर एक बार मैं अपनी पत्नी से पूछ लूं। भगवान से आज्ञा पाकर राजा महल में गया तो राजा का उतरा हुआ मुंह देखकर पतिव्रता नारी ने राजा से कारण पूछा। राजा ने सारा हाल बताया तो रानी ने आंखों से आंसू बह निकले। फिर तो वह अभिमान से राजा से बोली कि आपकी आन पर मैं अपने सैकड़ों पुत्र कुर्बान कर सकती हूँ, आप साधुओं को आदर पूर्वक अंदर ले आइए। Arjun ने भगवान से पूछा, माधव ये क्या माजरा है, आपने यह क्या मांग लिया? श्री कृष्ण बोले, Arjun तुम देखते जाओ और चुप रहो। राजा तीनों को अंदर ले जाते हैं और भोजन की तैयारी शुरू करवाते हैं। भगवान को छप्पन भोग परोसा गया, पर Arjun के गले से खाना उतर नहीं रहा था। राजा ने स्वयं जाकर पुत्र को तैयार किया। पुत्र भी तीन साल का था, नाम था रतन कंवर। वो भी माता पिता का भक्त था। उसने भी हंसते हंसते अपने प्राण दे दिए, उफ तक न की। राजा रानी ने अपने हाथों में आरी लेकर पुत्र के दो टुकड़े किए और सिंह को परोस दिया। भगवान ने भोजन ग्रहण किया, पर जब रानी ने पुत्र का आधा शरीर देखा तो आंसू रोक न पाई। भगवान इस बात पर गुस्सा हो गए कि लड़के का एक फाड़ कैसे बच गया। भगवान रुष्ट होकर जाने लगे तो राजा रानी रुकने की मिन्नतें करने लगे।
Arjun को एहसास हो गया कि भगवान मेरे ही गर्व को तोड़ने के लिए सब कर रहे हैं तो स्वयं भगवान के पैरों में गिरकर विनती करने लगा और कहने लगा कि आपने मेरे झूठे मान को तोड़ दिया है। राजा रानी के बेटे को उनके ही हाथों से मरवा दिया और अब रूठ कर जा रहे हो, ये उचित नहीं है। प्रभु मुझे माफ करो और भक्त का कल्याण करो। तब केशव ने Arjun का घमंड टूटा जान रानी से कहा कि वो अपने पुत्र को आवाज दे। रानी ने सोचा पुत्र तो मर चुका है, अब इसका क्या मतलब। पर साधुओं की आज्ञा मानकर उसने पुत्र रतन कंवर को आवाज लगाई। कुछ ही क्षणों में चमत्कार हो गया। मृत रतन कंवर जिसका शरीर शेर ने खा लिया था, अब वो हंसते हुए आकर अपनी माँ से लिपट गया। भगवान ने मोरध्वज और रानी को अपने विराट स्वरूप का दर्शन कराया। पूरे दरबार में वासुदेव कृष्ण की जय जयकार गूंजने लगी। भगवान के दर्शन पाकर अपनी भक्ति सार्थक जान मोरध्वज की आंखें भराई और वो बुरी तरह बिलखने लगी। भगवान ने वरदान मांगने को कहा तो राजा ने रानी ने कहा, भगवान एक ही वरदान दो कि अपने भक्त की इतनी कठोर परीक्षा मत लिया करो जैसी आपने हमारी ली है। भगवान तथास्तु कहकर और उनको आशीर्वाद देकर पूरे परिवार परिवार को मोक्ष दे दिया। जय श्री कृष्णा।